हेलो फ्रेंड्स आप सब एक अपने HDS टूटोरियल पर स्वारगत है आज हम लोग क्लास 6 का देखेंगे हिस्ट्री चेप्टर 3 का कोर्से अंसर उके चेप्टर 3 का नाम है आरंबिक किसान एवं चेरवा है तो वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं पर दिक्कत होगा तो जंगली कुद्था अदिमान उनने शरव परथम जंगलि कुद्था बनाया पिर देखिए खा नमबर बूर्ज होम खलेस्थान में इस्थित पूरा अस्थल है इसका अंसर हो जाएगा कसमीर के बूर्ज होम कसमीर में इस्थित एक पूरा अस्थल है फिर देखिए गा नंबर खाले स्थान में चावल की खेती का आउसेस मिला है, तो इसका अंसर हो जाएगा कोलडी हवा, कोलडी हवा में चावल की खेति का उसेश मिला है, यह जो यहाँपर कोलडी हवा है आपको यहाँपर खाले स्थान में लिखिना है, इस जगभपपर लिखिना है फे देखिए, घा नमबर गड़े के नीचे बने घर को खाले स्थान कहा जाता है तो इसका अंसर हो जाएगा गर्थ अवास गड़े के नीचे बने घर को गर्थ अवास कहा जाता है फिर देखिए अंगा नंबर सीभूम के लोटा पहाड पर खालेस्थान कालीन अवजार मिले हैं तो इसका अंसर हो जाएगा सीभूम के लोटा पहाड पर मध्य पासान कालीन अवजार मिले हैं यहाँ पर जो मध्य पासान है उसका आपको यहाँ पर खालेस्थान में लिखना है अब देखिए चा नमबर, चा नमबर के कोशन है, खाले स्थान संजय एवं सोन नाला के संगम पर इस्थित है, तो इसका अंसर हो जाएगा, बारुड़ी संजय एवं सोन नाला के संगम पर इस्थित है, तो इसे नोट कर लिजे, उसका लोग बढ़ते हैं सेकेंड नमबर की दिखिए 2nd number का question है सही कथन के आगे सही का एवं गलत कथन के आगे गलत का चिन लगाएं ओके यहाँ पर सही गलत है तो देखिए का number है आंखेटक खायदे संख्रहक जूंड में रहा करते थें तो यह जो लिखा हुआ है आखेटक खायदे संग्राहक जुंड में रहते थे यह बिल्कूल सही है वे हमेशा ग्रूप में रहते थे जहां खाना मिला वहां चले जाते थे खाना खतब होने के बाद वहां से पलायन करके दुसरे जगह चले जाते थे भोजन के तलास में के लिए तो यह सही है अब देखते हैं खा नमबर क क्रिशी की शुरुवात, पुरा पासान काल में हुई थी, यह गलत है, अब देखिए, गनम्बर, चिरांद बीहार में इस्तित एक पुरा स्थल है, तो यह सत्य है, ओके, यह बिल्कूल सत्य है, अब देखिए, मेहरगढ में चारिया अधिक गमरों के घर का अवसेश मिला है, तो यह भी बिल्कुल सत्य है, क्लियर है, इसे मैं एक बार रिभाइच कर दे रहा हूँ, पहला वला सत्य होगा, दूसरा वला गलत होगा, तिसरा वला सत्य होगा, चोथा वला भी सत्य होगा, तो इसे नोट कर लिजे, अब हम लोग बढ़ते हैं, कोशन अंसर की ओर, परिशनोत्तर का पहला नमर देखिए किसान एक अस्थान पर क्यों रहा करते थे तो इसका उत्तर देख दुखे कालांतर में लोग बीजों के कत्र कर वर्षा के दीनों में अपने गुफाउं यानि कि घरों के समीप बुआई कर उचित देखबाल करना सुरू किये ताकि वे पौधे बढ़ सके और उनके बीज पक सके इस प्रकार वे धीरे-धीरे किसान बने क्रिसी की सुरुवात से उनके जीवन में बड़ा बदलाव आया हम जानते हैं कि बीज बोने से फसल तयार होने तक में वक्त लगता है उसकी उचित देखभाल करनी पड़ती है यही कारण है कि वे अब एक ही अस्थान पर रहने लगे तो इससे नोट कर लिजे खेती करने के लिएक अस्थान पर रहे थे क्योंकि खेती का देखभाल ही करना पड़ता है इसे नोट कर लीजिए हम लोग बढ़ते हैं second number की ओर second number के question है पसुपालन से आदि मानो को क्या लाब हुएं तो देखिए पसुपालन यानि कि पसुपाला आदि मानो लोग तो आदि मानो को क्या लाब हुआ इसका उत्तर हो जाएगा देखिए आदि मानो सबसे पहले जंगली कुत्ता को पालतु बनाया होगा देखिए हाँ पर गया थोड़ा एक्स्ट्रा लिखा गया है इसको आपको नहीं लिखना है इसको छोड़े देना है अरबर मैं सरुपालन से रिड कर दे रहा हूँ भोजन के रूप में वे जानवरों से दूध मांस प्राप्त कर सकते थें इस प्रकार जानवर उनके लिए चलते फिरते भोजन के भंडार थें बुर्ज होम से प्राप्त कब्र में पालतु कुत्ते को माली के साथ दफनाये जाने का साक्ष्य मिला है तो इस तरीके से जानवरों को पालतू बनाये गया जिससे आदिमानों को लाब होने लगा इसे नोट कर लिजे इसके बाद लोग देखते हैं next three number three number के question देखिए बसने की परकिरिया से पालतू जानवरों में क्या परिवर्तन पाए गये तो देखिए लोग एक जगा बसने लगे तो उससे पालतू जानवरों में क्या परिवर्तन आया तो इसका अंसर हो जाएगा देखिए बसने की परकिरिया से पालतू जानवरों में निमलिकित परिवर्तन पाए गये जिसे देखिए नीचे लोगों के द्वारा एक जगह रहकर पौधों को उगाने एवं जानफरों की देख्भाल करने को बसने की प्रक्रिया कहा जाता है इस हेत्व उगाय गए पौधे एवं पाले गए जानफर जंगली पौधों और जानफरों से भीण होते हैं पालतु जानवरों के दात जबड़े एवं सींग उसके जंगली नसले से छोटे होते हैं बसने की प्रक्रिया 12,000 वर्स पहले शुरू हुए थी जो आज भी जारी है इस तरीके से इसका अंसर हो गया इसे नोट कर लीजे अब बढ़ते हैं नेक्स्ट फोर नंबर की ओर फोर नंबर की कोशन है पुरा तत्व विद कैसे पता करते हैं कि कोई अस्थल पुरा अस्थल है तो देखिए पुरा तत्व विद कहने का मतलब उन लोगों को कैसे पता चलता है कि कोई भी अस्थल बहुत पूराना स्थल है ये इतना साल पहले है उतना साल पहले है कैसे पता चलता है तो देखे इसका अंसर हो जाएगा पुरा तत्वविद्ष और पर्थम चिनित छेत्र का खनन करवाते हैं तथा प्राप्त सामगरियों का अध्यान कर बताते हैं कि वह यह अस्थान किस काल का था तथा उस काल के लोगों का जिवन कैसा रहा होगा भारतिय उप महादुइप के कई जगहों पर पुरा तत्व विदो को क्रिसी तथा पसुपालन के कई साक्षे मिले हैं जो बिहार जारखंड तथा दक्षिन भारत में पाए गए हैं तो इसे आप नोट कर लिजे पोड़ नम की और फाइब नमबर का कोर्शन देखिए बान घाट से नौपासान कालिन कौन-कौन से अवजार प्राप्त हुए हैं तो देखिए बान घाट से कौन-कौन से नौपासान कालिन का अवजार मिला है तो इसका अंसर हो जाएगा बोल गारा के निकट बान घाट से नौपासा पूरा पासान काल की 5 प्रस्तर, जिसे कुलाःयां चार वले प्रस्तर, एक प्रस्तर की थापी और काले रंग की मृत्भांड के टुकडे प्राप्त हुए हैं तो इस तरीके से नौकाल इन पासान के अजार मिले हैं इसे नौट कर लिजे और इसे याद कर लिजेगा हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट देखिए आए चर्चा करें का बढ़ते हैं हम लोग देखिए पहला कोस्टन है पुरा पासान काल के लोगों के जीवन एवं नौपासान काल के लोगों के जीवन में क्या भीनताएं मिलती हैं तो देखिए पुरा पासान काल में और नौपासान काल में जो लोग थे उनमें क्या क्या भीनता थी इसको लिखना है तो देखिए ये चर्चा करे कोस्टेन है तो चर्चा करे थोड़ा सा लंबा ही रहता है तो ये लंबा कोस्टेन है आप चाहे तो इसका छोटा भी लिख सकते हैं और चाहे तो पूरा भी लिख सकते हैं जिन अस्थान पर मानों रहते थे उन अस्थानों पर अनिक प्रकार की आउजारों जैसे पत्थर के, कुलहाडी तथा भाले के आउसेस मिले हैं, वे अपने भोजन की खोज में इधर उधर भटकते रहते थे, लोग खाने के लिए जंगली जानवरों का सिकार करते थे, मचलि हैं, इसका अंसर यहां तक भी लिखेंगे तो चलेगा, वे अपने भोजन की खोज में इधर उधर भटकते रहते थे, यहां तक, एक, दो, तीन, चार, पांच, लगभग पांच लाइन, उसके बाद अब निच्छा दिखिए, नौपासान कालिन जीवन, इसके बारे में कम पांच लाइन लिखना पड़ेगा, इस काल में क्रिसी, पसुपालन तथा आग के प्रियोग ने मानों को अस्थाई जीवन के लिए प्रित किया होगा, और वे जगा-जगा घर बनाकर रहने लगें, उनके घर प्राय मिटी के बने होते थे, आप चाहे तो इसको यहां तक भी लिख सकते हैं अंसर, उनके इतना तक लिखिएगा, नौपासान कालिन का इनफ है अंसर, लेकिन आप चाहे तो लंबा भी लिख सकते हैं, चलिए मैं पूरा ही इसको पढ़ देता हूँ, यहांसे देखिए, कई जगहों से पत्थरों और अवजार जैसे प्रस्तर, कुल करने में होता होगा, बरतन का उपयोग, चीजों को रखने के लिए किया जाता था, तो इस तरीके से आप चाहे तो लंबा भी लिख सकते हैं, नहीं तो आप यहां तक भी लिखिएगा, तो चलेगा, मिटी के घर बने होते थे यहां तक और पूरा पासान के लिए आप यहा अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट कोशन की ओर, नेक्स्ट कोशन दिखिए, नौपासान काल में इस्तरियों का जीवन कैसा रहा होगा, तो दिखिए इसका अंसर हो जाएगा, इस काल में स्रम विभाजन की जहलक मिलती है, कुछ लोग खेतों में काम करते थे, कुछ जोपडियां बनाना आधि कायरे करते थे, आप चाहे तो यहां तक भी अंसर लिख सकते हैं, और अगर आपको लंबा लिखना है तो आप इधर का लिखिएगा, लेकिन आपको छोटा लिखना है तो जोपडियां बनाना आधि कायरे करते थे, यहां तक भी आप लिख सकते ह मैं पढ़के बता देता हूँ क्योंकि किसी किसी को लंबा भी आंसर चाहिए होता है बच्चे घरों में सुखते हुए अनाजों को पसुओं एवं पक्छियों से सुरक्चा करते थे ये परिवर्तन सभी जगह एक साथ नहीं हुए थे कहीं कहीं इस्तरी एवं पूरू से अभी भी सिकार तथा खाद संग्र का काम जारी रखे हुए थे कहीं क्रिसी तथा पसुपालन को अपनाया गया था कुछ जगहों पर लोग मौसम के अनुसार अपनी जीविका चलाते थे किलर है तो इस तरीके से यह हमारा चप्टर चप्टर थ्री कंप्लिट हुआ आई हब आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अच्छी लिए को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और इसी परकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहां पर बेल आइकन को ओल में क्लिक करें इसके बाद टूटोरियल को टेच करें आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा अब आपको प्लेलिस्ट पर टेच करना है आपके सामने कुछ इस तरीके का मे तो यहां से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं धन्यवाद